जय हिंद साथियों। देखिए एसएससी जीडी 2018 के जितने भी एस्पिरेंट हैं, वो बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे हैं जो निराश हो गए थे, जो एसएससी ने स्टेटस रिपोर्ट जो रिजल्ट के बारे में जारी किया था, उसमें एसएससी जीडी का नाम मेंशन नहीं था। तो मैं उन लोगों को बता दूँ कन्फर्मेशन के लिए, तो आप लोग निराश ना हो, क्योंकि एसएससी के पास जब वो रिपोर्ट गया था ना, तब तक एसएससी ने वो रिपोर्ट को जब तो जो मतलब मेडिकली फिट कैंडिडेट का जो रिपोर्ट गया, तब उससे बारह घंटे पहले उन्होंने स्टेटस रिजल्ट को उन्होंने अपडेट कर दिया था। तो उसके बाद बारह घंटे बाद वो सीआरपीएफ के नोडल एजेंसी ने उनके पास मेडिकली फिट कैंडिडेट का रिपोर्ट भेजा था। तो आप लोग चिंता ना करें, आप लोगों की मेरिट बनाई जा रही है, क्योंकि एक आरटीआई रिप्लाई के अनुसार मुझे यहाँ पे मिला है the final result of constable GD examination 2018 years to be prepared, मतलब अभी ये बनाई जा रही है, मतलब 2018 के जो वैकेंसी है कांस्टेबल जीडी की, इसकी फाइनल मेरिट के ऊपर काम चल रहा है एसएससी के अंदर में। तो मुझे जहाँ तक अनुमान लग रहा है, जो 15 दिसंबर से लेकर के 31 दिसंबर के बीच में आपका रिजल्ट कभी भी आ सकता है। वो जो एसएससी ने स्टेटस रिपोर्ट जारी किया है उस पर आप लोग ध्यान ना दें, क्योंकि वो बिना अपलोड किए हुए भी वहाँ पे आपके रिजल्ट आ जाएंगे। डेट, रिजल्ट के डेट बिना कंफर्मेशन किए हुए भी आपके रिजल्ट डायरेक्टली आ जाएंगे और आप एक दिन देखिएगा जो आपके रिजल्ट आ गए। और जब कभी भी आपका रिजल्ट आएगा तो रिजल्ट जिस दिन आएगा उस दिन हम आप लोग को इन्फॉर्मेशन दे देंगे जो इस दिन रिजल्ट आने वाला है। ठीक है, तो इस तरह के कोई भी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल पे बने रहें। जो कोई भी एसएससी के न्यू एस्पिरेंट हैं या 2018 के एस्पिरेंट हैं, उन तक वीडियो को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, क्योंकि जितना ज़्यादा मेंबर हो जाएंगे उतना जो है सो हम वीडियो इस पर अपलोड कर पाएंगे जीडी के ऊपर में। ठीक है दोस्तों, तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करके शेयर करें। आपने ये आरटीआई स्टेटस रिपोर्ट देख ही लिया था, जिसमें लिख दिया था एसएससी ने क्लियरली मेंशन कर दिया था final result of constable GD examination 2018 is just to be prepared, मतलब ये प्रिपेयर्ड किया जा रहा है। कुछ चीज़ ऐसे है जो सीक्रेट है, मैं उसे दिखा नहीं सकता हूँ। तो चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें। जय हिंद दोस्तों।